Hello my dear friends, आज हम लोग बैंकिंग अवेयरनेस में, बैंकिंग इकोनॉमी में या Economics में IMF का इम्पोर्टेंट MCQ डिस्कस करेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने रहा, what is the full name of IMF या फिर IMF स्टैंड्स फॉर, मतलब होता है कि IMF का पूरा नाम क्या है। पहला option Indian Monetary Fund, International Monetary Fund, International Commercial Firm या फिर नन ऑफ the above. चारों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन करेक्ट है, आपको बताना है कि IMF का पूरा नाम क्या है। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन होगा that means B, International Monetary Fund. Next question, question number two, IMF was established on, यानी IMF की स्थापना कब करी गई थी, कब एस्टेब्लिश किया गया था। ऑप्शन है तीस नवंबर अड़तालीस, सत्ताईस दिसंबर पैंतालीस, उन्नीस जून सैंतालीस या फिर none of the above. IMF का एस्टेब्लिशमेंट ईयर, इस चारों में से कोई एक ऑप्शन करेक्ट बताना है आपको। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो बी है वो बिल्कुल करेक्ट है, सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस। Question number four, third, headquarter of IMF is located, यानी IMF का हेड ऑफिस यानी मुख्यालय कहाँ पे है। Option number A Washington DC, B Geneva, C London और डी है नन ऑफ the above. इन चारों में से कोई एक ऑप्शन आपका करेक्ट है, वही बताना है। तो IMF का जो हेडक्वार्टर होगा वो A, that means option number A correct है, यहाँ वाशिंगटन डीसी में है। IMF और वर्ल्ड bank, वर्ल्ड bank और IMF दोनों का जो हेड ऑफिस होगा वो कहाँ है, वाशिंगटन डीसी यूएसए में है, अमेरिका में है। Founding countries of IMF were, IMF की टोटल फाउंडिंग कंट्रीज़ कितनी हैं, कितने देशों के साथ IMF की स्थापना करी गई थी। तो टोटल थर्टी फाइव कंट्रीज़ थी, यानी पैंतीस देशों के साथ IMF की क्या करी गई थी, स्थापना करी गई थी। Which among the following is correct, पूछ रहा है इनमें से कौन सा करेक्ट है। पहला है IMF was formed in nineteen forty four at Bretton Wood conference. IMF come into existence in nineteen forty five with twenty nine members. तो यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट होगा, यानी बोथ ए एंड बी जो है करेक्ट है। तो यहाँ पे हम लोगों ने गलत कर दिया था, यहाँ पे जो फोर्थ का ऑप्शन होगा, फोर्थ का B that means twenty nine country होगा, उनतीस कंट्रियों के साथ इसका फॉर्मेशन हुआ था। तो फिफ्थ नंबर का जो आंसर है आपका बोथ ए एंड बी दोनों फिक्स है। ब्रेटन वुड जो सम्मेलन हुआ था, कमेटी हुई थी, कॉन्फ्रेंस हुआ था, उसी में IMF और वर्ल्ड bank दोनों की एस्टेब्लिशमेंट की बात करी गई थी। तो इसका जो फॉर्म किया गया था चौवालीस में और एग्जिस्टेंस में आया था, कम स्थापित किया गया था फोर्टी फाइव में।
Now International Monetary Fund is a organisation of, कितने ऑर्गेनाइजेशन की कंट्रीज़ की है ये? तो यानी कहने का मतलब है कि IMF में वर्तमान में कितने मेंबर्स हैं, टोटल सदस्यों की संख्या कितनी है? तो 190, 185, 188 या फिर नन ऑफ द एबव। इनसे बताना है कि कितनी कंट्रीज़ हैं। तभी वर्तमान में इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड IMF में इसमें कितनी हैं? तो IMF में टोटल 190 कंट्रीज़ हैं, यानी 190 कंट्रीज़ हैं। और नया कंट्री जो हुआ है द प्रिंसिपल ऑफ एंडोरा, इन्होंने ही ज्वाइन किया है। द प्रिंसिपल ऑफ एंडोरा ये न्यू कंट्री ज्वाइन है। तो IMF में टोटल कंट्रीज़ की संख्या 190 है। फंक्शन ऑफ IMF, IMF का कार्य क्या है? पहला है secure financial stability, facilitate the international trade, promote high employment and sustainable economic growth, reduction poverty around the world और फास्टर ग्लोबल मॉनेटरी कॉरपोरेशन, या फिर नन ऑफ द एबव या फिर ऑल ऑफ द एबव। इसमें जो IMF का फंक्शन है वो सारा फंक्शन होगा, दैट मीन जी ऑप्शन यानी all of the above work है, सारा वर्क ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड IMF का है। Option number D, IMF is founded mainly through from its members countries. तो IMF का जो फॉर्मेशन होता है वो पूछ रहा है किस आधार पे होता है? एसेट कंट्रीब्यूशन के आधार पे, कोटा कंट्रीब्यूशन के आधार पे, गेम्स कंट्रीब्यूशन आधार पे या फिर नन ऑफ द एबव। तो IMF जो इसके मेंबर्स होते हैं वो कोटा कंट्रीब्यूशन के आधार पे होता है, दैट मीन्स इनका बी ऑप्शन यहाँ पे सही होता है। हर कंट्रीज का अपना एक कोटा होता है, 1% 2% जैसा भी जिसका कंट्रीब्यूशन हो, शेयर हो, वैसे का। एस डी आर पूछ रहा है कि S D R standards forms यानी एस डी आर का पूरा नाम क्या होता है। पहला ऑप्शन है स्पेशल ड्राइंग राइट्स, दूसरा है स्पेशल डिपॉजिट राइट्स, तीसरा है सिक्योर डिपॉजिट राइट्स या फिर none of the above. S D R का पूरा नाम बताना है तो यहाँ पे जो एस डी आर का होता है स्पेशल ड्राइंग राइट्स होती है S D R. S D R को हम पेपर गोल्ड भी कहते हैं या और IMF की करेंसी भी होती है S D R. S D R जो होती है बास्केट ऑफ टोकरीज है, इसमें 5 जो है करेंसी जाती हैं स्पेशल ड्राइंग राइट SDR में। 10, With the IMF, which another international organization was also formed in the Bretton Woods Conference? Bretton Woods जब सम्मेलन हुआ था, कॉन्फ्रेंस हुआ था, तो IMF के साथ और कौन से ऑर्गेनाइजेशन संस्था का निर्माण किया गया था, बनाया गया था? वर्ल्ड bank, डब्ल्यूटीओ, यूनेस्को या फिर नन ऑफ द एबव। तो IMF के साथ वर्ल्ड bank को बनाया गया था, दैट मीन्स ए ऑप्शन यहाँ पे करेंट है। IMF और वर्ल्ड bank दोनों का साथ साथ एस्टेब्लिश हुआ था।
Executive board of IMF includes, executive board में कितने होते हैं? 24 directors each representing the single country और एक group, 30 directors each representing the single countries or a group of countries, and 19 director each representing the countries of a group or countries, या फिर डी है none of the above. Correct answer जो है इसमें क्या होगा यही हमको बताना है। तो ऑप्शन नंबर जो है ए, यानी that means 24 each representatives of a single country or a group. तो ऑप्शन यहाँ पे जो होगा ए करेक्ट होगा। Which of the following statement is not correct about the IMF quota? IMF quota को लेकर के कौन सा इसमें सही नहीं है, ऑप्शन नॉट करेक्ट बताना है यहाँ पे। पहला है voting power in the IMF is based on the quota system, USA has the highest quota in the IMF system, Germany has the third highest quota in the IMF, या फिर Indian quota is the IMF stand 2.79% of the total quota. तो ऑप्शन ए, बी, सी और डी चार ऑप्शन है। अगर बात करें तो इसमें थर्ड ऑप्शन गलत होता है सर, बाकी सही है कि पहले ए सही है, voting rights of the country based on the quota system पे बेस्ड होता है, जितना ज़्यादा कोटा होगा उतना ही वोटिंग सिस्टम उसका मजबूत रहेगा। यूएसए है द हाईएस्ट कोटा, यूएसए का सबसे ज़्यादा कोटा है, और जर्मनी थर्ड पे नहीं है, बल्कि हाईएस्ट जो है थर्ड नंबर पे चाइना है। China is the third quota in the IMF, और शेयर्स जो है 6.94% है। और जर्मनी का जो कोटा है वो Germany is the at fourth पे है, फोर्थ पोजीशन पे है जर्मनी। और इंडियन का जो कोटा है 2.79% इंडियन कोटा है, 2.79% इंडियन कोटा है। तो यहाँ पे जो नॉट करेक्ट होगा वो होगा number C. The value of special drawing right SDR is determined by the basket of countries. Special drawing SDR का पूरा नाम होता है स्पेशल ड्राइंग राइट। ये IMF की कितनी होती है करेंसी, तो इसमें कितने करेंसीज होती हैं, कितनी कंट्रीज़ की करेंसीज होती हैं, तो आपको बताना है 4, 5, 6 या 7। इसमें 5 कंट्रीज़ की करेंसी होती हैं, 5 कंट्रीज़ की करेंसी होती हैं स्पेशल एसडीआर में। इसमें कौन कौन सी होंगी, तो the value special drawing determine the basket of 5 countries, that means USA का डॉलर होगा, यूएस डॉलर जो होता है, जापानीज का येन होता है, ब्रिटिश का पाउंड होगा। यहाँ पे आप देखेंगे कि यूएस का डॉलर है, नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, जापानीज येन है, ब्रिटिश का पाउंड होता है, चाइनीज़ का युआन होता है और यूरो होता है। ये जो है 5 करेंसीज होती हैं, बास्केट ऑफ करेंसीज यानी एसडीआर जो है में के अंतर्गत 5 करेंसीज आती है। यूरोपियन यूनियन का यूरो है। Which of the following country has largest weightage in the determination of value of SDR? SDR में सबसे ज़्यादा किसका है? जापानीज येन का है, यूरो का है, यूएस डॉलर का है या ब्रिटिश पाउंड का है? यानी सबसे ज़्यादा यहाँ पे यूएस डॉलर का ही है, इसीलिए वोटिंग राइट सबसे ज़्यादा यूएस को ही मिला हुआ है। तो यूएस का सबसे ज़्यादा इसमें वैल्यू है, एसडीआर में सबसे ज़्यादा करेंसी होती है, सबसे ज़्यादा कोटा भी है इनका।
अगर बात करें कि decide renminbi Chinese yuan would be added S D R basket 2016 में एडेड किया जाएगा एस डी आर बास्केट जो है। अब उसके बाद देखेंगे फिफ्टींथ नंबर में, which among the following is correct. Only under developed countries may apply to be the part of IMF. Any country may be apply to be the part of IMF. Only developed countries may be the part of countries, none of the above. इसमें जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो बी होगा, any country may be apply to the be a part of the IMF. IMF उसी कोटा बेस पे होता है, जिसका ज़्यादा जितना ही कोटा होगा वो कंट्री हो जाएगी। तो एनी एनी कंट्री, कोई भी कंट्री इसमें अप्लाई कर सकती है। If the balance of the payment of a country is adverse then which institution will help the country. अगर balance of payment that is BOP, जो भी श्रीलंका का कम हो गया रिसेंटली, पाकिस्तान का कम हो गया, तो बैलेंस ऑफ पेमेंट जब एडवर्स हो गया है, जब कम हो गया है, तो उस कंडीशन में कौन हेल्प करेगा? World bank, WTO, international monetary fund या Asian development IDB ADB. तो जब balance of payment BOP adverse होता है तो उस कंडीशन में international monetary fund IMF, that means C option correct है यहाँ पे, IMF तो यहाँ करेगा। इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो होता है हेल्प करता है बैलेंस ऑफ पेमेंट को, बीएफ को, जितने भी मेंबर कंट्रीज होती हैं उनकी हेल्प करता है IMF. Which of the following is known as the paper gold. Paper gold किसे कहा जाता है? पहला ऑप्शन यूएस डॉलर, पाउंड को, डिमांड ड्राफ्ट को या स्पेशल bank राइट्स को। तो ऑप्शन जो यहाँ पे करेक्ट होगा वो that mean D होगा, यानी एसडीआर को पेपर गोल्ड भी कहा जाता है, जो किसकी करेंसी है? IMF की करेंसी है। कितने करेंसीज होती हैं इसके अंतर्गत? तो पाँच करेंसीज होती हैं, इसीलिए इसको पेपर गोल्ड भी कहा जाता है। तो ये हमारे पास थर्टीन सेवनटीन क्वेश्चन थे टोटल, और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दो बार तीन बार आप रिवाइज करेंगे तो क्वेश्चन आपके दिमाग में बैठ जाएंगे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आप कॉपी में नोट डाउन कर सकते हैं। Thank you and best of luck, bye bye.